आज इस वीडियो में हम बात करेंगे YouTube के लिए परफेक्ट थंबनेल हम कैसे बनाएं। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप यूट्यूबर हैं तो आप बेस्ट थंबनेल बना पाओगे। आपके स्क्रीन पर PIXELLAB की एक आइकन है, आप समझ सकते हैं PIXELLAB आज YouTube पर ट्रेंड कर रहा है और इससे लाखों यूट्यूबर फ़ायदा उठाते हैं और आप भी उठाइए। अब नो बकवास, ओनली ज्ञान, आसान तरीके से बेस्ट थंबनेल बनाना सीखें। सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से जाकर PIXELLAB को इंस्टॉल करें और PIXELLAB का आइकन हमने आपको दिखा दिया है, इसलिए आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। जैसे ही आप इंस्टॉल करते हो, फर्स्ट इंटरफेस आपके स्क्रीन पर है। आपको बनाना है एक YouTube thumbnail, तो सबसे पहले हम क्लिक करेंगे एडिट टूल पर। एडिट टूल बगल के स्क्रीन पे आपको साफ तौर से दिखाई देगा और एरो से हम बताने की आपको कोशिश भी कर रहे हैं। आप देख सकते हैं एडिट टूल का इंटरफेस। अब हम एडिट टूल पे क्लिक करेंगे और एडिट टूल पे क्लिक करने के बाद हम जाएंगे इमेज साइज पे। इमेज साइज आप देख सकते हैं, कस्टम में जाकर आप थंबनेल सेलेक्ट करें, ओके करें। अब हम थंबनेल के पेज कलर को चेंज करेंगे। इसके लिए बहुत आसान है, आप कलर बॉक्स जो गोल घेरे में है उस पर क्लिक करें और कलर को चूज करें। हम यहाँ पे ब्लू कलर ले रहे हैं क्योंकि ब्लू इंटरफेस ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है। जैसे ही हम ये लेंगे उसके बाद हम टेक्स्ट के लिए ऊपर प्लस पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और टेक्स्ट को अपने स्क्रीन पर ले लेंगे। और टेक्स्ट को स्क्रीन पर लेने के बाद हम टेक्स्ट लिखेंगे। आप देख सकते हैं हम टेक्स्ट लिख रहे हैं और टेक्स्ट हमने लिखा है हिंदी में। हिंदी टेक्स्ट लिखने के लिए आप गूगल हिंदी इनपुट इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल प्ले से। जैसे ही हम टेक्स्ट लिखेंगे, इस टेक्स्ट के फॉन्ट को भी हम चेंज करेंगे। ए जो लिखा है वो फॉन्ट टेक्स्ट बॉक्स का ए है, आप उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद अपने फॉन्ट को आप अमरनाथ बोल्ड से चेंज करेंगे। ऐसे तो बहुत सारे टेक्स्ट फॉन्ट हैं, एरियल है, एरियल ब्लैक है और तरह तरह के डिज़ाइन आपको मिलेंगे, पर सबसे अच्छा आपको फॉन्ट जो है अमरनाथ बोल्ड मिलेगा। आप अमरनाथ बोल्ड पे क्लिक करेंगे तो हिंदी ज़्यादा उत्कृष्ट होकर सामने आएगा। आप देख सकते हैं हमने फॉन्ट पे क्लिक किया और अमरनाथ बोल्ड पे क्लिक करने के बाद अब फॉन्ट के साइज को हम बढ़ा रहे हैं। अब बारी है अपने फॉन्ट को हाईलाइटेड करने के लिए। इसके लिए हम फॉन्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे और उसके बाद स्ट्रोक पे जाकर क्लिक करेंगे। स्ट्रोक को ओपन करेंगे और नीचे एक आपको पतली सी लाइन मिलेगी जिसको ड्रैग करने के बाद इसको बड़ा छोटा आप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसको नाइन एट पे रखा है। इसके बाद आप शैडो पर क्लिक करेंगे। शैडो भी बहुत आवश्यक होता है। शैडो पे क्लिक करने के बाद आप शैडो को भी थोड़ा सा बढ़ाएंगे। अब बारी है टेक्स्ट रिबन की। आप टेक्स्ट बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे और रिबन को ऑन करने के बाद इसके भी साइज़ को आप नीचे वाली पतली डंडी से घटा बढ़ा सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने ब्लैक चूज़ करने के बाद इसके रिबन के साइज़ को बढ़ाया है। अब बारी है इमेज की। इसके लिए आप प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे और आप कोई भी पिक्चर सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे और उसको आप क्रॉप करके अपने पेज पर इंसर्ट कर लें। जैसे ही आप यस बटन पे क्लिक करेंगे, जो सही का निशान है उस पर क्लिक करेंगे, क्रॉप करने के बाद ये आपके पेज पे आ जाएगा। अब इसके बाद आप इसको छोटा करके एक साइड में कर लें और इसको खींच कर थोड़ा बड़ा कर लें। अब आप अपने टेक्स्ट बेस्ट यूट्यूब वाले टेक्स्ट पे क्लिक करें और इसको फ्रंट पे कर लें। देखिए फ्रंट पे क्लिक हुआ और इसके बाद अब बगल में आप कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको लिखे हुए टेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसको कॉपी करना है। अगर आप कॉपी नहीं करना चाहते तो आप प्लस के आइकन पे क्लिक करके टेक्स्ट भी ले सकते हैं, पर हम यहाँ कॉपी करके आपको टेक्स्ट बैकग्राउंड को हटाने का और फिर से अलायंस करने का तरीका बता रहे हैं, जिससे आपको और ज़्यादा जानकारी हो। इसके बाद आप इसको बीच में अलायंस करें। आप देख सकते हैं सेटिंग कहाँ कहाँ है, आप दोबारा वीडियो प्ले करके भी समझ सकते हैं। इसके बाद आप अलाइनमेंट के बीच के स्पेस को भी बढ़ा सकते हैं, जिससे टेक्स्ट अट्रैक्टिव लगे। इसके बाद आप टेक्स्ट जो भी आप लिखना चाहें उसको आप बदल कर लिख सकते हैं। इसको सेंटर साइड जहां भी आपको मन करे स्क्रॉल करके छोटा बड़ा करके आप पेज पे ला सकते हैं और THUMBNAIL को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। ये थी THUMBNAIL बनाने की सबसे आसान विधि और बेस्ट THUMBNAIL ऐसे आप बना सकते हैं। इसमें बहुत सारे टूल्स हैं, आप PIXELLAB को इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत सारी नई जानकारियाँ भी मिलेगी। आप जो टेक्स्ट लिखते हैं उस टेक्स्ट के कलर को भी आप बदल सकते हैं। यहाँ पर आप टेक्स्ट पर क्लिक करके कलर बॉक्स पे क्लिक करके आप टेक्स्ट के कलर को भी बदल सकते हैं। अब आपको हम टेक्स्ट के कलर को बदल कर दिखा रहे हैं। आप टेक्स्ट कलर बॉक्स पे क्लिक करके और कलर को चेंज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे येलो लिया, येलो और वाइट ये दो कलर ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं। इसके अलावा अन्य कलर भी आप चूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह हमने बहुत आसान तरीके से एक THUMBNAIL बनाया है। आप भी ऐसा THUMBNAIL बना सकते हैं और उसको अपलोड करके अपने चैनल के व्यू को बढ़ा सकते हैं। SHIKSHA SUDHAR रोज़गार के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आगे इसी तरह की और जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।